बिन दर से बिन परस के नाम लिये क्या होएं? धन धन कहे दो धनी बने तो निर्धन रहे न को हैं? नमस्कार, एक बार फिर स्वागत है आपका इस खास प्रोग्राम में जिसका नाम है शान्ती का अनुभव जिसका मकसद है कि हम अपने जीवन में शांती को अपना सकें शांती का अनुभव के इस सफर में हमारे मार्गदर्शक है प्रेम रावजी जिन से हमने अभी तक ये जाना कि शांती क्या है और हमारी जिन्दगी में इसकी क्या जरूरत है आज के इस सफर में हम जानेंगे कि शान्ती सिर्फ एक शब्द नहीं है शान्ती सिर्फ चर्चाई करने, भाषन देने और गुणगान करने की चीज नहीं है सबसे जरूरी बात यह है कि शान्ती हमको जीते जी महसूस होनी चाहिए बिन देखे पर्खे बिना नाम लेत क्या होई धन धन खहे धनी बने तो निर्धन होए न कोई बिना देखे बिना अनुभव किये बिना पर्खे बिना परसे अगर सिर्फ नामी रठने से सब कुछ हो जाता तो सबी लोग कहते धन-धन-धन-धन धन-धन-धन तन और सभी अमीर हो जाता है गरीवी का नाम ही नहिए दं-धन खहने से कोई धनी नहीं होता है उसके लिए मैंङनद करनी पढ़ हिर यह कोई कह कि और मनुष्य के साथ भी यही बाट है कि अगर वो अपनी जीवन के अंदर शान्ती चाहता है तो शांती Challenge शांती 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 कहने से सार्फिल है उसके लिए एक मार्क अपनाना पड़ेगा उसके लिए कोई विधी करनी पड़ेगी उसके लिए को एक ऐसी चीज धुड़नी पड़ेगी जो सच मुच में हमको शान्ती का अनुभव करा सब्सक्राइब तो जो स्पेशल चीज हमारे अंदर है उसको हम कैसे जान पार सकते हैं यह आपने बहुत अच्छी बात कहीं कि यह मूल में बहुत संस्या है लोग के साथ अगर लोग यह भी जान जाएं या सुन लें कि भई जिस चीज की तुमको तलाश है वो तुमारे अंदर है शान्ती त फिर भी वो उस तक पहुचने में ना सफल रहते हैं क्यों कि बहार इतना उनको अट्राक्शन है मेरे को यह बनना है मेरे को यह करना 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 है अब बात है कि मैं एक बात कहता हूं कि दो दिवालें एक दिवाल से आप अंदर आना है और जब दूसरी दिवाल पर पहुंचेंगे आप तो आप गए फिर वापस नहीं आएंगे तो इन दो दिवालों के बीच में सारा शो है आपका शो है आपकी जिंदगी आप क्या कर रहें हैं आप कर क्या रहें मैं रिडियो जोपी अप मनुश्य यह आपकी जिंदग है आपकी होप है अगर आपको कोई आफर करें जिस position में आप बड़े रेडियो जाकी बन सकें ताकि आपकी तनखा भी और मिले और आपको पसंद है रेडियो जाकी होना तो आप उसको prefer करेंगे बिलकर और अगर कोई आपको कहे कि नहीं आप तो बहुत ही कावियत हैं और मैं अंदर का दिखूंगा मुझको कहा संतुष्टी और कहा सुक मिलता है परंतु वो जो सुक और शान्ती की बात आप कर रहे हैं वो कह रहा है कि आपको मैं चार गुना तनखा दूँगा ट्राइ कर लो पता नहीं इस परस्तिती में मेरा क्या होगा वशन हो गया ना जी जी क्योंकि हम सोचते हैं कि तरक्की की सीड़ी वही है परंतु यह कहा से फॉर्मिला आया यह हमने शायद लोगों में ही देखा आसपस बिलकुल यह दुनिया से सीखा है और यह सीखा हुआ है यह आपका नीजी नहीं है यह सब स्कृप्टेट है ये सब्सक्रिप्ट है और इसी के बस में हजारों साल पहले भी लोग थे बिल्कुल और उस सेमें वह टेक्नोलोजी rehab नहीं थे आज हम टेक्नोलोजिकल वर्ल में रहते हैं फिर भी उसी चीज बें फंसे हुए बिल्कल सेहाँ पिर भी उसी वही स्क्रिप्ट पढ़ रहा है कई बार मैं कहता हूं लोगों से कि जो आपकी समस्याँ हैं वो पहले किसी और को परेशान करती थी हैं वही और अब आपको परेशान कर रही है और आपके बाद पिर किसी और को परेशान कर रही है कि ये उस एक चीज जिसे कहते हैं असली संतुष्टी, असली सक्सेस, क्योंकि आज कल के लोग संतुष्टी कम समझते हैं, सक्सेस जादा समझते हैं, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि सक्सेस के पीछे पैसा है, सक्सेस के पीछे पैसा है, सक्सेस के पीछे फेम है, सक्सेस के पीछ यही है अट्राक्शन मनुष्य के लिए और इसी अट्राक्शन से वो अपने आपको नहीं समझ पा रहा है। जब आएने के सामने खड़ा होता है तो उसको तो देखना चाहिए अपना चेहरा चौनकि आएना उसको अपना चेहरा दिखाएगा। परनतु वो मास्क लाता है ऐसा थी लगयोंगा अगर यह होता तो कैसे लगता। यह हो तो कैसा होगा। tend to The यह हो तो कैसा होका। और यही उसके hopes बुछ से बिलकोल। इसी चीज से आपकी एक बात से मेरे दिल में एक सवाल है आप ने शायद उसका लगभग उत्तर दिया पर मैं उस चीज़ को और भी विस्तार से जाना चाहूंगा जरूरी क्या है कि पैसे कमाकर मैं अपनी सारी इच्छाएं पूरी करूं या फिर अपनी इच्छाओं को खत्म करकर एक संतुष्ट जीवन बिताऊं देखिए ये सवाल जो आपने किया है ये भी बहुतकूरिन सवाल है क Ci बहुत लोग ये पूशते है इसने एक गल्थ फैमी है कि आप अपनी इच्छाओं को पूरी कर पाएंगे ये आपकी गल्थ पैमी है आपकी इच्छा कभी पूरी नहीं होंगी क्योंकि जो एक रुपया कमाता है उसके लिए दस बहुत है जो दस कमाता है उसके लिए सौ चाहिए जो सौ कमाता है उसके लिए हजार चाहिए और जो हजार कमाता है उसके लिए लाख चाहिए और जो लाख कमाता है उसके लिए दस लाख चाहिए और अगर आपको कोई इस बात में यह से लगता है कि यह बात सही नहीं है तो आप दुनिया को देख लीजे मैं लोग पॉइंट ऑफ साटिस्फेक्शन है नहीं है नहीं इंफिनिटी मैं लोग बढ़ते जाएगा अगर आप के पास क्या कहते हैं कार नहीं है स्कूटर नहीं है साइकल नहीं है और आप पैदल चलते हैं तो कितना आप सोचते होंगे लोग सोचते हैं कितना अच्छा हो बाइसिकल हो जाए जिसके पास बाइसिकल है वो सोचता है कितना अच्छा हो स्कूटर हो जाए जिसके पास स्कूटर है वो कितना अच्छा हो, मोटर साइकल हो जाए, मोटर साइकल हो जाए, बड़ी कार हो जाए, बड़ी कार हो जाए, पिर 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 बड़ी कार हो जाए, कहां रुका जाए, कि नहीं फुल स्टॉप कहां लगे लाइफ में की या यह नहीं आगे नहीं आगे जितना बढ़ोगे बढ़ते जाओगे बात यह है जो गल्थ फैमी की बात जो मैं कहा रहा था एक तो यह लोगों की गल्थ फैमी है कि कहीं अगर इसी सीडी पे चलते रहे तो कहीं सारिस्फाक्शन में पहुँच जाएंगे यह होगा नहीं दूसरी गल्थ फैमी यह है कि या तो यह है या फिर अंदर की शांती है दोनों नहीं दोनों कभी एक साथ नहीं हो सकती है दोनों कभी एक साथ नहीं होते हैं यह गल्थ फैमी है क्यांकि आप जो भी करना चाहते हैं बहार वो करिए और जो अंदर की बात है वो अंदर की बात है और जब तक आपके अंदर वो सकून नहीं होगा जब तक आपके अंदर वो शांती नहीं होगी तो बहार चाहे कोई भी बाता वरण हो आप शांत नहीं रहेंगे जिसका सब कुछ चला गया है, क्या वह भी शान्ति का अनुम्हों कर सकता है? जो कुछ भी बहार है, वो बहार है और जो कुछ भी अंदर है, वो अंदर है और शान्ती तुमारे अंदर है, बहार नहीं है बहार सब कुछ हो, कुछ ना हो, क्या है, क्या नहीं है इससे कोई मतलब नहीं है, अगर सब कुछ चले गया तुमारा यह तुम समझते हो, तुम्हारा सब कुछ अभी नहीं गया है, काम, प्रोग, मौ, लोग, यह तो अभी तुम्हारे दोस्त हैं, यह कहीं नहीं गये, यह तो तुम्हारे सिर पे मन रहा रहे हैं, ओर तया, सपस्ता, यह सारी चीजें यह भी तुम्हारे अंदर, तुम्हें जिसको कह रहे हो कि सब कुछ खो गया, खो गया वह बहुआर का खो गया, वह अंदर का सब कुछ अभी है, अपने अंदर उन चीजों को प्रोष्तान दो, जो अच्छी चीजें, जो सुन्दर चीजें, जिनसे आनंद मिलेगा, हिर्दे को आनंद मिलेगा तो शांती का अन्भव तो हरे एक व्यक्ति कर सकता है हरे एक व्यक्ति कर सकता है चाहे किसी भी प्रस्तिती में क्यों ना हो चाहे वो राजा हो, चाहे वो रंग क्योंकि राजापने में शांती नहीं है, रंकपने में शांती नहीं है शांती है तो अंदर और जब तक ये स्वास तुम्हारे अंदर आ रहा है और जा रहा है तब तक तुम इस शांती का अनुभव कर सकते हो वेस्टन यह गुमते थे क्यों आरक हैं यह दुनिया क्यों चल दी है क्यों यह फर्ज वर्ज या यह जो सुक दुख आदमे की दोड़ क्यों है यह सब है ना चैये चुए जो भी होता है जो इच्छाए है तो आखर क्या थाबित करना चाहता है कौन इसके पीछे एक बहुत तो असान तो था मायन जो बोला सांती संदेष प्रेमरावज जी का संदेष मैं ने बढ़ा यह तो सुनना पड़ेगा देखना पड़ेगा क्या है तो उनों ने दिखाया उसमें की सुरू में हमने जीलू में भी काम करा और आजादी कैसे मिलते उनों ने का बंधन में तो अरभी हैं लोग और जिसको आजाद होना हो यहां भी आजाद हो सकता है तो मुझे लगा कि तुम हो सकते हो आजाद है मेरे को यह समझ माया कि सबसे पहले तो हमारे पर क्या है इस वर की तरफ से में नियामतें क्या मिली है हमें उनका धन्यवाद करना चाहिए जब हम बढ़ती हैं हम नेचर को एक मेसेज देते हैं कि यस मुझे यह पसंद है और वो बढ़के हमारे तरफ आता है तो पहले वे मिली वी चीजों के लिए किर्टग्य होना ज़रूरी है तो थैंक्पुल हुए फिर उन्होंने जो रास्ते बताए उनके पड़ती थैंक्पुल और शुकर गुझार हुए प्रिमरावजी के पड़ती कि उस आनंद के उस छेत्र में पोँचने का जो उन्होंने रास्ता बताया उसके पड़ती एक उनकी करुणा के पड़ती उनकी दया के पड़ती इतना हिर्दय मल्ला भाव विबोर हुआ हर सांस के साथ जब जूला ज जन्यवाद और ये अब समझ माया है कि कुछ रहे न रहे, ये सांसे, जब तक हम रहेंगे सांसे रहेंगी, कितना दुख का समय हो, कितनी बुरी गटना हुई हो, हमें पता हम अब भी मुस्करा सकते हैं, हम सकते हैं, अपनी प्रकृति को समझो, जब जब भूग लगेगी तुमको खाना पड़ेगा, ये तुम्हारी प्रकृति है, जब जब प्यास लगेगी तुमको पानी पीना पड़ेगा, ये तुम्हारी प्रकृति है, और इसी प्रकार जब जब इस हिर्दे को उस शांती की प्यास लगेगी, तो तुमको बैठ करके अपने अंदर की चीज का अनुभव करना पड़ेगा अनुभव करना पड़ेगा वाकई सिर्फ बोलने से कोई चीज तच हो जाती तो ये दुनिया शायत कुछ और ही होती जैसे पानी को सामने रखने से प्यास नहीं मिठ सकती और खाने को सामने रखने से भूख उसी तरह शांती की इच्छा करने और शांती शांती बोलने से वो हमारी जिंदगी में आ नहीं सकती हम अपने आपको इस छलावे में नहीं रख सकते कि हम तो शांती की बहुत कामना करते हैं और अलग-अलग तरीके से शांती की चर्चाएं भी करते हैं बेशक हम 2400 घंटे शांती का नाम लेते रहें लेकिन मिलेगी वो हमें तब ही जब हम उसका अनुभव करेंगे एक अवनाशी है जो आइंस्टाइन ने इस चीज़ को समझाया है यह गुल समसी स्कुर्ण जो था जो है जो हमेशा रहेगा जो अनन्द है जो यहां भी है वहां भी है उपर भी है नीचे भी है कोई ऐसी जगह नहीं है जहां वो नहीं है और कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसके अंदर वो विराजमान नहीं हरी एक चीजबें तो एक तो हुआ वह विनाजी जिसको नापा नहीं जा सकता जिसको तोला नहीं जा सकता जिसकी फोटो नहीं खेंची जा सकती, जिसका चितर नहीं बनाया जा सकता और यहां तक कि उस चीज़ को आप अपने ख्यालों से, अपने विचारों से भी नहीं पकड़ सकते हैं मतलब कोई अगर आपसे कहे कि वो क्या चीज है, तो आप बथा नहीं सकते कि वो क्या चीज है, क्योंकि यह जो ख्याल हैं, यह जो हमारे विचार हैं, इनकी भी एक सीमा है, उस सीमा के बाद यह नहीं जा सकते हैं. चोटा सा उधारन जो आपने पहले सुना हुआ है, कि आम का क्या सुवाद होता है, तो सुवाद जो है, उसका अनुभव किया जा सकता है, उसका वर्णन नहीं, उसका वर्णन करना मुश्किल है. इलाइची, आप सब लोग ने खाई है इलाइची, इलाइची की सुगंद कैसी होती है, उसका वर्णन कैसे करेंगे, आपको मालूम है जब मैंने कहा इलाइची हो सकता है कि आपको इलाइची का अन्भब भी हुआ हूँ, आपको अच्छी तरीके से मालूम है कि इलाइची का सवाद क्या है और अगर कम से कम सवाद नहीं मालम ते आपको उसकी जो खुश्बू है वो कैसी है आपको मालूम है अच्छी दरीके से पर उसका वर्णन नहीं कर सकते ठीक इसी प्रकार एक अनंत है अविनाशी है था है रहेगा उसी से सब कुछ आया है उसी में सब कुछ समाप होता है तो एक तो है वो जो सब जगे जो अनंत है उसका उल्टा क्या है उसकी अगर परचाई को देखें तो वो क्या है तो वो है नाशवाद जो नहीं था अब है और आगे नहीं रहेगा एक चीज जो सब जगे है एक चीज जो सब जगे नहीं है एक चीज वो जिसका कभी अन्त नहीं होगा एक चीज वो जिसका अन्त होगा तो इन दोने की विवाद क्यों कर रहा हूं वो इसलिए कर रहा हूं कि ये जो समय है जिस समय में आप जीवित हैं ये एक ऐसा समय है जब आप सुनते हैं कि ये जीवन है ये आप की जो जिन्दगी है ये सब कुछ ये जब ये चीज़े सुनते हैं तो पता नहीं क्या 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 आपके मन में क्या क्या बाते आती होंगी मेरा जीवन है आप अपना चेरा देखते होंगे अपना नाम सुनते होंगे या कुछ ऐसे ही विचार करते होंगे जो आपकी नौकरी है जो आपको परिवार है जो आपका मकान है जो आपकी जिम्मेवारियां है जो आपकी समस्याइं है जो कुछ भी आपकी जिंदगी के परन्तु यह जो संयोग है, यह कुछ ऐसा है कि इस संयोग में वो जो अनंत है, वो जो अब नाशी है, और यह जो नाशवान है, यह दोनों मिल गए हैं। मिल तो जरूर गए हैं, परन्तु नाशवान अभीवी नाशवान है और अभीनाशी अभीवी अभीनाशी है। क्या हुआ है? यह अपने में ही एक चमतकार है, कि अभीनाशी जो नापा नहीं जा सकता जो, जो अनंत हैं, वो एक ऐसी चीज़ के अंदर आकर बैठ गया है, वो एक ऐसी चीज़ में समा गया है, जो बहुत छोटी है। अनंत नहीं है, और जिसका नाश होगा। इसे कहते हैं मनश्य। ये हैं आप, ये हुने। ये जो आप भार देख रहे हैं, इसका नाश होगा। ये नाश्वान है। और इसके अंदर क्या बैठा है, कौन बैठा है। इसके अंदर बैठा है अवनाशी। जिसका कभी नाश नहीं होगा। जब तक ये है, तब तक एक मौका है। और मौका क्या है? कि ये जो अवनाशी है, इसको ये नाश्वान इसका अनुभव कर सकता है। इसपो पकड़ नहीं सकता है। इसको खैंच नहीं सकता है। इसको पकड़ के काभू में शक्रावत कजिए क्यों की इसी शरील का ही नाश्वान होगा। तो जब नाश होगा तो फिर दोनों की दोनों चीज़ें अलग हो जाएंगे जो अभिनाशी है वो कहा जाएगा वो तो वही है जो जा नहीं सकता करेंगे वो यहां भी है वहां भी है और यह जो नाशवान है यह नाशवान सरीर और नाशवान चीज़ों में जिनसे बनके यह जाया है, उनमें जाके समाज आएगा और उनसे एक हो जाएगा, फिर नहीं रहेगा, यह जोड जो बना यह जोड नहीं रहेगा, वह अलग हो जाएगा। तो इसकी जो संभावना है कि ये नाश्वान सरीर इसमें रहते हुए आप उस अविनाशी का अनुभव कर सकते हैं। ये बात है। ये है आपकी असली जुनगी। ये है आपकी एक्जिस्टेंस। ये है आपकी लाइफ। ये है आपकी संभावना। ये है आपकी शक्ति। और अगर ये आपने कर लिया तो आपका सक्सेस यही है। आपकी सफलता यही है। शान्ती संभव है और संभव ही नहीं ये मेरे जीवन में संभव है शान्ती का अनुभव के इस सफर में हम अपने आधे पड़ाव पर खड़े हुए है जहां हमने ये सीखा कि शान्ती के अनुभव के बिना शान्ती की सारी जानकारी, शान्ती की सारी चर्चाएं अधूरी है प्रेम रावत जी ने अब तक शान्ती को एक बहुती सरल विशे की तरह समझाया है अब तक हमने ये समझा कि शान्ती का एहसास करना कितना जरूरी है लेकिन शान्ती का अनुभव कैसे किया जा सकता है इसके बारे में जानेंगे अगले भाग में तो मिलते हैं अगले भाग में तब तक के लिए दीजे अजाज़त नमस्कार झाल